हेलो फ्रेंड्स, आज हम zoom app सीखेंगे। zoom कैसे डाउनलोड करते हैं पहले वो बताती हूँ मैं, एक इजी और सिंपल मेथड से। आपके फ़ोन में ये प्ले स्टोर का बटन होगा, उसको मैं टच कर रही हूँ, प्ले स्टोर बटन। यहाँ से हम कोई भी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर दबा रही हूँ। यहाँ पे ऊपर देखिए, ऊपर सर्च का बॉक्स है एक, वहाँ पे मैं टच कर रही हूँ, टैप कर रही हूँ। ओके, सर्च क्या करना है, मैं zoom टाइप कर रही हूँ। कौन सा ऐप चाहिए आपको, मैं zoom टाइप किया और नीचे वो सर्च का मैग्नीफाइंग ग्लास का बटन है, उसको टच कर रही हूँ। ये ऐसे आता है। अगर आपके फ़ोन में zoom नहीं है अभी तक, अगर आपके फ़ोन में zoom नहीं है तो यहाँ ये ग्रीन में जो अपडेट बटन है वहाँ पे अपडेट के बदले आपको इंस्टॉल का बटन आएगा, इंस्टॉल का बटन आएगा, तो उसको टैप करना है। लेकिन मेरे फ़ोन में zoom का ऑलरेडी ऐप है, लेकिन वो मुझे अपडेट का दे रहा है। मतलब अपडेट का मतलब कुछ नई चीज़ें zoom में ऐड किए हैं उन लोगों ने, कंपनी वालों ने कुछ नई चीज़ें ऐड की हैं, तो वो भी मुझे चाहिए, नई चीज़ें भी वो मुझे चाहिए, तो अपडेट करना चाहिए उसके लिए। तो मैं यहाँ पे अपडेट दबाऊंगी तो ये अपडेट होता जाएगा। ये जो गोल गोल फिर रहा है वो पूरा हंड्रेड परसेंट हो जाना चाहिए। ये देखिए अभी twenty seven percent, sixty two percent, ऐसे ये पूरा हंड्रेड परसेंट हो जाने के बाद वहाँ पे ओपन बटन आएगा, वहीं सेम जगह पे ओपन बटन आएगा, मतलब अब मैं उसको खोल सकती हूँ। This is एक बार, ये पहली बार ही खाली होगा। ये ओपन, मैं ओपन नहीं कर रही, यहाँ पे बैक जा रही हूँ। तो ये बटन मेरा zoom का बटन मेरा स्क्रीन पे आ जाएगा। ये देखिए ऊपर ब्लू कलर का zoom का बटन आ गया स्क्रीन पे। ये अभी इंस्टॉल हो गया मेरे फ़ोन पे। अब जब भी मुझे zoom खोलना है तो मैं यहाँ पे ओपन कर सकती हूँ, इसको टच कर सकती हूँ। zoom का लिंक अगर आपको व्हाट्सएप से मिला है तो वहाँ पे टच करेंगे तो ये डायरेक्टली zoom के अंदर चला जाएगा, मीटिंग के भी अंदर चला जाएगा। लेकिन अगर मीटिंग के अंदर नहीं गया तो आपके लिंक पे, व्हाट्सएप के लिंक पे एक आईडी और पासवर्ड दिया जाता है, वो आपको याद रखना है या कहीं लिख के रखिए। तो zoom app में जाके हम उसको एंटर करेंगे मीटिंग में। कैसे करना है वो मैं दिखा रही हूँ, एकदम easy and simple method. Touch कर रही हूँ zoom बटन को, zoom app एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप है। जब आप लिंक पे टैप करते हैं तो ऐसा स्क्रीन आता है। यहाँ पे आपको आईडी डालना है और यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है। ये दोनों आपको लिंक में, व्हाट्सएप के लिंक में मिल जाता है। ये यहाँ पे आपका अपना नाम डालना है। अपना पर्सनल नाम डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। ज्वाइन बटन दबाने से पहले नीचे ऑडियो और वीडियो बटन्स ऑन कीजिए पहले। ऑडियो एंड वीडियो बटन्स, फिर ज्वाइन बटन पे टैप कीजिए। अगर आपके पास लिंक नहीं है और किसी ने आपको आईडी एंड पासवर्ड दिया है तो आप यहाँ पे ज्वाइन मीटिंग का बटन दबा के ज्वाइन कर सकते हैं, same way ID and password डाल के। आप इस तरह से भी मीटिंग ज्वाइन कर सकते हैं, ट्राई कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक स्क्रीन पे चार विंडोज़ दिखाई दे रहे हैं, चार वीडियोस देख सकते हैं आप। आप इसको स्क्रॉल कर सकते हैं left right to left, sorry right to left उंगली से स्क्रीन को स्क्रॉल कीजिए, खींचिए, स्क्रॉल कीजिए। आप चार देख सकते हैं, फिर नेक्स्ट चार देखेंगे ऐसे और दिखाई देते जाएंगे आपको। एक विंडो यहाँ पे आपको ब्लैक दिखाई दे रही है, उसका वीडियो ऑफ है, उसका नाम है लेकिन वीडियो ऑफ है, पूरा ब्लैक है। यहाँ पे आप वीडियो ऑन कर सकते हैं, just touch the screen. Screen को टच करेंगे तो नीचे बटन्स आएंगे, एक माइक का एक वीडियो का। माइक अगर आपका म्यूट है तो माइक के बटन पे दबाइए, टच कीजिए, नहीं तो वीडियो का बटन सेकंड है, उसको टच करेंगे तो आपका वीडियो ऑन हो जाएगा। ये कॉमन गलतियां हैं जो हम करते हैं। थर्ड बटन है चैट का, उसको टच करेंगे तो सब पार्टिसिपेंट्स का नाम दिखाई देगा और उनका वीडियो ऑन है या ऑफ है, ऑडियो ऑन है कि ऑफ है मालूम पड़ता है। अगर आपको मीटिंग लीव करना है तो टच स्क्रीन कीजिए, कहीं भी बीच में ऊपर लीव बटन आ जाएगा, उसको टच कीजिए तो लीव मीटिंग वापस टच कीजिए तो आप बाहर आ जाएंगे डायरेक्टली।